आलू से तो आपने कई तरह की चीज़ बना के खाई होगी, यकीन मानिए आपने ये वाली रेसिपी आलू से बना करके कभी नहीं खाई होगी। तो आज हम बनाते हैं आलू की क्रिस्पी क्रिस्पी मटरी। अब आप सोच रहे हो कि आलू से मटरी वो कैसे बनाएँगे, तो चलिए फिर आप वीडियो में बने रहिएगा, आपको हम बताते हैं कि आलू से मटरी को मैंने किस तरह से बनाया है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, सबसे पहले मैंने एक आकार के आलू ले लिए हैं। आलूओं को लेने के बाद में अच्छे से छील लिया है। आलू छीलते जाइए और पानी में उनको डालते जाइए। पानी में डालने के बाद में आप एक आलू ले लेंगे और फिर आलू के जो पीछे का मतलब हिस्सा होता है, बगल की चारों साइड आलू की हम पतली पतली सी काट देंगे और बीच का जो हिस्सा होता है मोटा वाला उसको हम रख लेंगे। तो हम आपको एक आलू तो मैंने काट दिया है, हम दूसरा आलू आपको दिखाई दे रहे हैं कि किस तरह से आलू को मैंने ऐसे काटा है। तो देखिए इस तरह काटने के बाद में अब हमने इनको पानी में डाल दिया है। कितनी बढ़िया मटरी आकार में बन चुकी है। तो अब इसको पास काटते जाइए और पानी में डालते जाइए। तो चलिए फिर हम दूसरा आलू लेते हैं और आपको बताते हैं कि ऐसे मैंने आलू को कैसे काटा है। तो ये ले लिया मैंने आलू, इसके देखिए दोनों साइड को मैंने इस तरह से पतला पतला काट दिया, तो चारों साइड काट दिया। काटने के बाद में अब इन्हें बगल की जो साइड होती है उनको भी मैंने काट दिया। अब इस तरह से इसके कर लेते हैं मोटे मोटे से टुकड़े। और जो आलू मैंने साइड से काटे थे वो बचे हैं तो उनको हम पानी में डाल के रख देंगे, उनकी बाद में हम सब्ज़ी बना लेंगे। अब इस तरह करने के बाद में अब देखिए मैंने तीन भागों में इनको बांट करके और छोटे छोटे से इनके हमने इस तरह से टुकड़े कर लिए। तो ये बिल्कुल मटरी आकार में कट चुके हैं। तो इसी तरह से मैंने सारे आलूओं को काट करके रख लिया है। याद रखिए आलू को काटते जाइए, उधर पानी में डालते जाइए, नहीं तो आलू जो है वो हमारे काले पड़ जाएँगे। तो बस देखिए इस तरह से मैंने सारे आलूओं को पानी में डाल करके रख दिया था। अब दो एक बार इनको पानी से हम अच्छे से वॉश कर लेते हैं। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक बर्तन ले लेंगे, उसमें डाल देते हैं एक गिलास भर करके पानी और गैस पर उसको रख देंगे। अच्छे से जब पानी हमारा गर्म होने लगे तो उसमें जो आलू मैंने काट के रखे थे उनको हम इसमें डाल देंगे। तो सारे आलूओं को डालने के बाद में एक से दो मिनट इसको हम पकाएंगे। पूरी तरीके से अभी हम इसको नहीं पकाएंगे, हल्का सा इसको हम पका लेते हैं। तो आलूओं में एक से दो उबाल आ जाए इतनी देर तक ही हमें इनको पकाना है। तो यहाँ जब तक आलू हमारे बॉईल हो रहे हैं तब तक हम आपसे एक बात कहना चाहती हैं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर किया करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूला करो। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को फॉलो कर लिया करें ताकि मैं और भी आपके लिए अच्छे अच्छे से वीडियो लेकर के आती रहूँ। तो देखिए आलूओं में एक से दो उबाल आ चुके हैं और आलू जो है वो हमारा पक भी चुका है। अब हमने गैस को कर दिया है बंद और बंद करने के बाद में इसमें जितना भी पानी है वो हम अच्छे से छान लेंगे। तो एक इस तरह से हम छन्नी ले लेंगे और सारा पानी उसमें हम निकाल देंगे। तो बस पानी जो है वो हमारा नीचे रह जाएगा और आलू हमारे छन्नी में आ जाएंगे। तो अब इस तरह से निकालने के बाद में जिस बर्तन में मैंने पानी को निकाला है उसका सारा पानी हम हटा देंगे और वापस से उसी में हम आलूओं को फिर से डाल देते हैं और उनको होने देते हैं ठंडा।
तो आलू जो है वो हमारे थोड़े से ठंडे हो जाएँ, तब हम बाकी का काम करेंगे। तो बस देखिए इस तरह से आलू है वो अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब इन्हें ठंडे होने में पाँच से सात मिनट लगे हैं। तो बस देखिए इस तरह आलू को ठंडा करने के बाद में अब हमें क्या करना है, एक पॉलीथीन ले लेंगे। तो इस तरह से एक पॉलीथीन को लेने के बाद में आलू जो है वो सारे आलूओं को हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इस कटोरे में भी डाल करके मिला सकते हो, लेकिन इस तरह से अगर आप पॉलीथीन में डाल के करेंगे तो सारे आलूओं में जो है वो अच्छे से आटा लग जाता है। तो इसी तरह से मैंने आलूओं को पॉलीथीन में डाल के किया है ताकि इसमें जो भी <clears throat> हम डालेंगे चावल का आटा या फिर आप कॉर्नफ्लोर जो भी आप डालें तो वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा। तो अब देखिए आलूओं को पॉलीथीन में डालने के बाद में अब हमने ले लिया है यहाँ पर चावल का आटा। आप चावल का आटा ले लीजिए या फिर आप कॉर्नफ्लोर ले लीजिए, जो भी आपके पास उपलब्ध है, दो में से आप एक चीज़ को ले लीजिए या फिर आप चाहें तो एक एक चम्मच में दोनों चीज़ें डाल सकते हो। अब मैंने इसमें दो तीन चम्मच भर करके डाल दिया है चावल के आटे को। अब डालने के बाद में अब हम पॉलीथीन को हाथ से इस तरह से बंद कर देंगे और पैक करने के बाद में अच्छे अच्छे से इसको हम इस तरह से घुमा लेंगे। तो बस देखिए इसी तरह पैक करने के बाद में ऐसे हिलाइएगा तो जितने भी आलू हैं उसमें चावल का जो आटा है वो अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो ये बहुत आसान होता है इसको करना। तो बस इस तरह से अगर पॉलीथीन में आप करेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से ये आटा इसमें मिक्स हो जाएगा। तो बस देखिए इस तरह करने के बाद में सारा आटा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब आलूओं को हम पॉलीथीन से बाहर निकाल लेते हैं। इस समय बारिश का मौसम है और चटपटा खाने का मन करता है तो आलूओं की ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। आप इसको एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। तो बस देखिए बर्तन में मैंने सारे आलूओं को इस तरह वापस निकाल लिया है। अब निकालने के बाद में हमने रख दिया था तेल को गर्म होने के लिए, तो तेल जो है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब इनमें हम आलूओं को डाल देंगे। तो डालने के बाद में अभी हम गैस को थोड़ा तेज़ रखेंगे और सारे आलू डालने के बाद में फिर हम गैस को मीडियम कर लेंगे। तो देखिए मैंने एक एक करके सारे आलूओं को इसमें डाल दिया है और डालने के बाद में अब हमने गैस को कर दिया है थोड़ा सा धीमा और धीमा होने के बाद में आलूओं को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो बस इसको चला चला कर हम फ्राई करेंगे ताकि जो आलू हैं वो अच्छे से हमारे क्रिस्पी हो जाए और चारों तरफ अच्छे से सिक जाए। तो बस देखिए इस तरह कलछी से इसको चलाते रहिएगा। जब आलू हमारे सिकने लगते हैं तो आलू जो है वो अपने आप हल्का हो जाता है और ऊपर की ओर आ जाता है। तो आप समझ जाइए कि आलू जो है वो हमारा अच्छे से सिक चुका है। बस देखिए इस तरह से चला चला कर मैंने इसको किया है तो आप देख पा रहे हो कि पहले आलू में तेल डूबा हुआ लग रहा था, अब आलू जो है वो हमारे थोड़े से ट्रांसपेरेंट होने लगे हैं। जितना आलू सिकता जाएगा उतना हल्का होता जाएगा। तो आप देख पा रहे हो कि तेल जो है वो कितना क्लियर हो रहा है। तो बस देखिए आलू जो है वो हमारे अच्छे से सिक गए हैं। आलूओं का हल्का सा कलर भी चेंज हो जाता है। तो बस देखिए अब हमें क्या करना है, गैस को कर देते हैं बंद और एक ले लेंगे हम दूसरी झरिया और उसमें आलूओं को इस तरह से निकाल लेंगे।
सारे आलू निकालने के बाद में अब एक प्लेट में मैंने क्या किया है कि टिश्यू जो पेपर होता है उसको मैंने बिछा दिया है। अगर आपके पास टिश्यू पेपर नहीं है तो आप कोई भी कॉपी का पेज ले लीजिए, लेकिन वो पेज जो है ना वो लिखा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्याही जो होती है वो हमारे लिए नुकसानदायक होती है। तो लिखा हुआ पेज ना हो और उसको आप प्लेट में बिछा दीजिए और इस तरह से आलूओं को उस पर डाल दीजिए, ताकि इसमें जितना भी ऑयल है वो सारा पेपर जो है वो सोख लेगा। तो इस तरह से मैंने एक टिश्यू पेपर को बिछा दिया है और उसके ऊपर आलूओं को डाल दिया है। अब इसमें डाल देते हैं हम एक चम्मच भर करके चाट मसाला। चाट मसाला डालने के बाद में थोड़ी सी मैंने ले ली यहाँ पर सूखी हुई पुदीने की पत्तियाँ। अगर आप चाहें तो इसमें लाल मिर्ची और मिला सकते हो, थोड़ा तीखा खाना पसंद करते हैं तो। बस देखिए पत्तियों को डालने के बाद में अब हम आपको आवाज़ भी सुनाई देते हैं कि कितनी क्रिस्पी आवाज़ आई है, आवाज़ भी इसमें आ रही है। तो बस अच्छे से इसको हम मिला लेते हैं। तो कभी कभी क्या होता है, अचानक से हमारे यहाँ गेस्ट आ जाते हैं, उनको खिलाने के लिए सबसे अच्छा विकल्प है। तो आप इस तरह से आलू को बना करके उन्हें खिलाइएगा, एक तो जल्दी बन जाते हैं और दूसरा खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो बस देखिए कितनी बढ़िया मटरी बन करके तैयार हो चुकी है। तो ये रही आपकी आलू की मटरी। आपको वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आया तो लाइक करना। Take care, bye bye.